Hey guys, MoltX channel में आपका फिर से स्वागत है फ्रेंड। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा फ्रेंड, जो आपको सबसे अच्छा स्कूटी कौन सा होगा सबसे कम बजट में, जो कि इलेक्ट्रिक स्कूटी होगा, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। मैं ऐसे टॉप फाइव स्कूटी बताऊंगा जो सबसे कम रेट में, प्राइस में आपको अवेलेबल होगा और, और एक लाख के अंदर आपको बहुत सारा स्कूटी बता चुकूंगा, चुकूंगा इस वीडियो में। इसलिए इस वीडियो को आप पूरा तक जरूर देखें फ्रेंड, और मैं हर चीज़ बताऊँगा कैस, कौन सा मॉडल आपके लिए बेस्ट होगा और कितना किलोमीटर रन करेगा, हर चीज़ बताऊंगा। इसलिए इस वीडियो को पूरा तक जरूर देखें फ्रेंड, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों मैं पहला जो बात करूंगा आपको वो बहुत ही ज़बरदस्त है, उसका नाम है PURE EV Epluto, जिसके बारे में मैं बात करना चाहता हूं फ्रेंड। वो पूरी तरह इलेक्ट्रिसिटी स्कूटर है, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, और इसमें लिथियम आयन्स का बैटरी है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर मैं बात करूं आपको तो ये 80 किलोमीटर का रेंज ये कवर कर सकता है एक बार चार्ज करने पर। और मैं बता बताना चाहता हूँ फ्रेंड, इसमें इसमें एलॉय का व्हील है, और मैं बताना चाहता हूँ इसमें 80 केजी तक का भी आदमी बैठ सकता है, एक एक्स्ट्रा आदमी, और इसका ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक है। और मैं बताना चाहता हूँ इसके अंदर आपको और दो साल का वारंटी मिलेगा जो कि आपको कंपनी की तरफ से मिलेगा। अगर आपको स्पेशल और भी वारंटी बढ़ाना है तो दो साल का आप बढ़ा सकते हो। और मैं फ्रेंड एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, इसमें एबीएस जो मिलेगा आपको ड्यूअल चैनल का मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। और इसकी प्राइस रेट की बात करूँ मैं तो 71,000 से लेकर 75,000 के रेंज में आपको मिल जाएगा ऑन रोड। और ये बहुत ही सच में ज़बरदस्त स्कूटी में से एक है। हे गाइस, मैं जो आपको दूसरा बताना चाहता हूँ Ather 450X, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है फ्रेंड। और मैं बताना चाहता हूँ इसकी लुक वाइज की अगर बात करें तो अभी तक का सबसे ज़बरदस्त स्कूटी में से एक है। और मैं बताना चाहता हूँ इसके अंदर भी लिथियम आयन्स का बैटरी है जो कि बहुत ज़बरदस्त है और बहुत जल्दी चार्ज भी होता है। और लुक वाइज में तो कुछ कहना ही नहीं है। और मैं बताना चाहता हूँ इसका स्पीड भी बहुत ही ज़बरदस्त है, 4.4 PS का पावर इसके अंदर स्पीड अवेलेबल है। और मैं बताना चाहता हूँ इसमें तीन चार कलर आते हैं मैक्सिमम अभी मार्केट में, ब्लैक, वाइट और ब्लैक ग्रे कलर का आया हुआ है। और कंपनी ने और भी वादा किया है लाने का कलर इसके अंदर। और मैं बताना एक चीज़ और चाहता हूँ फ्रेंड, ये पचासी किलोमीटर के रेंज एक बार चार्ज करने पर चलेगा। और इसके अंदर जीपीएस सिस्टम भी है। और मैं बताना चाहता हूँ अगर आप इसके 10 मिनट चार्ज करोगे तो ये एक घंटा कम से कम आपको 25 किलोमीटर तो चल, चलेगा, इस जो कंपनी वादा करता है। और मैं बताना चाहता हूँ इसके अंदर जो इसका व्हील्स है वो आपको एलॉय का मिलेगा, और जो कि बहुत ही ज़बरदस्त ट्रांसमिशन इसके अंदर आपको ऑटोमेटिक मिलेगा। और मैं बताना चाहता हूँ जीपीएस से ये पूरी तरह लेस है ये स्कूटी। दोस्तों मैं जो बताना चाहता हूं आपको टीवीएस का iQube electric scooter, जो कि ये बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। और मैं बताना चाहता हूँ ये जो आपको स्कूटी है सबसे ज़बरदस्त में से एक है। मैं क्यों इसको मैं ज़बरदस्त रखना चाहता हूँ, क्योंकि फ्रेंड अगर मैं इसकी प्राइस रेट की बात करूँ फ्रेंड, तो ये मैक्सिमम अभी मार्केट में ये अस्सी हज़ार से लेकर एक लाख के बीच में आपको देखने को मिलेगा। और मैं बताना ये भी चाहता हूँ इसके अंदर आपको तीन साल का वारंटी मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। आप उसको एक्सटेंड भी करवा सकते हो। और मैं बताना ये भी चाहता हूँ आपको पचहत्तर किलोमीटर का एक बार अगर आप चार्ज करोगे, पचहत्तर किलोमीटर आपको कम से कम आपको चलाने को मिलेगा इसके अंदर। और मैं बताना चाहता हूँ आपको फ्रेंड, ये ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक इसके अंदर मिलेगा और एलॉय का व्हील मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। और बैटरी भी इसका लाइन ऑन का मिलेगा, जो कि मतलब आपको थोड़ा सा कम है, बट ये बहुत ही ज़बरदस्त है। और इसके अंदर आपको जीपीएस सिस्टम वगैरह काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा, जो टीवीएस का ऑन जीपीएस सिस्टम है। और मैं बताना चाहता हूँ फ्रेंड, इसके अंदर जो हर चीज़ इसको आपको जो यूज करोगे काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। और इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा स्पेस भी है, बॉक्स में आप देख रहे हो कुछ सामान रखने के लिए। और ये वाइट कलर और दो तीन कलर में और आपको देखने को मिलेगा। और स्पीड की बात करें तो बहुत ही सच में ज़्यादा ज़बरदस्त है। हे गाइस, मैं चौथा जो आपको बताना चाहता हूँ Bajaj Chetak, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर आप इसको एक बार चार्ज करोगे तो 95 किलोमीटर कम से कम ये चलेगा। और मैं बताना चाहता हूँ इस इसके अंदर आपको ब्लू, रेड, ग्रीन और वाइट कलर भी आपको वेरिएशन देखने को मिल जाएगा। और इसकी लुक वाइज की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त है। और मैं बताना चाहता हूँ इसके अंदर कोई एबीएस नहीं मिलेगा आपको, और इसके अंदर लिथियम का बैटरी मिलेगा। और मैं बताना चाहता हूँ अगर इसकी लुक वाइज की तो सच में बहुत ही ज़बरदस्त है। और मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ फ्रेंड आपको, इसके अंदर बहुत अच्छा आपको हेडलाइट मिलेगा, जो कि सच में लुक देगा बहुत ही तगड़ा। और मैं बताना चाहता हूँ फ्रेंड एक चीज़ और, ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलेगा इसके अंदर। और मैं एक चीज़ और भी आपको बताना चाहता हूँ, ये बहुत ही जल्दी चार्ज होता है और इसका स्पीड सच में चेतक की तरह बहुत ही तगड़ा है। आपको मैं सजेस्ट करूँगा इसको एक बार लो। और मैं एक चीज़ और भी बताना चाहता हूँ फ्रेंड आपको, इसको आप अगर आप लोगे अभी तो आपको कम से कम एक लाख से लेकर एक लाख पंद्रह तक में आपको ऑन रोड मिल जाएगा इसका बेस्ट वेरिएशन। और ये सच में बहुत ही ज़बरदस्त है फ्रेंड। मैं आखिरी बताना चाहता हूं आपको Hero Electric Optima H S five hundred, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। और मैं बताना चाहता हूं इसके अंदर बहुत ऐसे फीचर हैं जो अलग स्कूटीज में नहीं है, इलेक्ट्रिक स्कूटी में। मैं बताना चाहता हूं आपको, अगर आप इसको एक बार चार्ज करोगे कम से कम 110 किलोमीटर आपको चलेगा। और मैं बताना चाहता हूँ इसके अंदर गियर सी भी टी का गियर है और इसके अंदर एलॉय व्हील का एलॉय। और मैं बताना चाहता हूँ फ्रेंड एक चीज़ और, ट्रांसमिशन इसमें ऑटोमेटिक है। और मैं एक चीज़ और बताऊं, एबीएस इसके एबीएस इसके अंदर नहीं है। और मैं बताना चाहता हूं फ्रेंड एक चीज़ और, लिथियम आयन का बैटरी है इसके अंदर जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है और इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आपको कलर वेरिएशन मिल जाएगा। और मैं फ्रेंड एक चीज़ और बताना चाहता हूँ आपको, इसके अंदर आप अलग से भी बैटरी चाहोगे तो लगा सकते हो, वो कंपनी से आपको एक्स्ट्रा लेना होगा, आप उसको अलग कहीं पर भी चार्ज कर सकते हो और उसके बाद उसको आराम से उसके अंदर लगा के आप एक्स्ट्रा भी रन करवा सकते हो। मैं जानना चाहता हूं आपको ये पांचों स्कूटी में से सबसे अच्छा स्कूटी कौन सा लगा, कलर वाइज या प्राइस वाइज जो सबसे अच्छा लगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप आराम से कमेंट बॉक्स में कमेंट करें फ्रेंड, मैं हर कमेंट का पर्सनली आंसर दूंगा। आई होप अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर जाके क्लिक करें जिससे आपको अगला सारा नोटिफिकेशन आपके तक जरूर पहुंचे। थैंक यू दोस्तों, MoltX चैनल को देखने के लिए धन्यवाद।